Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हाँ, फुल कोर्स कंटेंट, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे सर, आप बस लगे तो रहो, आप आ तो जाओ एक बार, मिलके काम तमाम कर देंगे पूरा। नहीं समझ में आए तो बोलना। Magnet Brains के दो ही चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। अगर मैं इंग्लिश मीडियम की बात करूं तो 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है, केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, सारे topic wise, NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs, sir NCERT Intex और NCERT Exemplar, NCERT Intex और NCERT Exemplar, सब कुछ करवा रहा हूं। वहीं हिंदी मीडियम की बात करूं तो भैया अगर कोई ऐसा आपके दोस्त हो जो हिंदी मीडियम वाले, तो उनको पकड़ लाओ, कहना भैया यहां पर हिंदी मीडियम में भी सब कुछ अवेलेबल है। क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, cbse दिल्ली बोर्ड के अलावा चार स्टेट बोर्ड भी, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड। और क्या चाहिए, जो सेगमेंट इंग्लिश मीडियम पे है वही सेगमेंट आपको हिंदी मीडियम में करवाया जा रहा है। बस बुलाओ तो, <coughs> लाओ तो अपन देख लेंगे सर, बिंदास तरीके से देख लेंगे, कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, चालू करें क्या बताओ, चालू करें क्या बताओ। और सर एक चीज और है, आपको ई बुक्स, E-Notes ये भी प्रोवाइड की जाती है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सिर्फ क्लिक करिए, अपने नोट्स उठा लीजिए, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं सर, मैं आपको हमेशा कहता हूं, देखिए यार <clears throat> इससे तगड़ी कोई बुक नहीं है मार्केट में। हाँ सर, मैं कहता हूं सारी रिफ्रेशर बाद में, सारी चीजें बाद में, पहले तो भैया जो है एनसीईआरटी माता है, हमारी माता एनसीईआरटी है। और भैया बाकी सबका तो छोड़ो, मैं आपको दो सब्जेक्ट की तो गारंटी देता हूं, वैसे बायो वाली मैम बताएंगी, लेकिन आपको chemistry और बायोलॉजी, वैसे सब सब्जेक्ट के लिए एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, लेकिन सर ये दो के लिए तो अयो, आप समझ रहे हो, <coughs> chemistry और बायोलॉजी, सॉरी हाँ वही तो लिखा है सर, इनके लिए तो line to line, line to line, मैं कह रहा हूं ना एनसीईआरटी के सारे टॉपिक वाइज सर पूरे करवा दिए। अच्छा पूरे करवा दिए क्या? ओके चलो ठीक है, बताते हैं ना क्या क्या करवा दिए। एनसीईआरटी सॉल्यूशन सर हो गया, ये भी करवा दिया आपने, ओके बेटा ओके ठीक है। <clears throat> एनसीईआरटी इंटेक्स सर ये चल रहा है, आते जाते बीच बीच में पूरे, वैसे हो गए आधे से ज्यादा, ओके ठीक है, थैंक यू बेटा, thank you. NCERT exemplar sir ये भी आधे से ज्यादा हो चुका है अगर आप देखें तो, हम लोग टेंथ चैप्टर पे, अच्छा टेंथ पे है, ओके बेटा देख रहे हो इतना सेगमेंट करवाया जा रहा है एनसीईआरटी के अंदर। अब इसके बाद और क्या चाहिए, इतना लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, फिर लिख सकते हैं आप झिंगा लाला।
फिर लिख सकते हैं आप झिंगा लाला, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिंदास। अगर कोई रोक पाए तो रोक के दिखाए, अगर कोई रोक पाए तो रोक के दिखाए। मैंने कहा ठीक है सर, डन, एक नंबर, बिल्कुल बिंदास तरीके से, लाजवाब तरीके से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जल्दी बताओ, क्लियर है? क्लियर है क्या नहीं है? बिल्कुल सर बिल्कुल। तो सर आज लाए क्या हो ये तो बताओ। मैंने कहा सर जी टाइप सिक्स, भैया एस ब्लॉक का टाइप सिक्स, एस ब्लॉक का टाइप सिक्स, देखिए ना सर, बिल्कुल एस ब्लॉक का टाइप सिक्स पे आए। मैंने कहा ठीक है सर, टाइप सिक्स आए तो कोई दिक्कत नहीं है। Chapter number ten, long answer type questions. क्या sir ji? Long answer type questions, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस। मैंने कहा ठीक है सर, देखते हैं, करते हैं इसको। सर ये भी इंपॉर्टेंट है, ये आता है पेपर में, ये इंपॉर्टेंट पार्ट रखता है सर, ये इंपॉर्टेंट पार्ट रखता है। तो इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, निपटाना ही पड़ेगा सर इसको, इसको छोड़ नहीं पाएंगे सर, बिल्कुल नहीं छोड़ पाएंगे, मैं आपको इतनी गारंटी देता हूं। अगर आपने इसको छोड़ा तो अपन फंस जाएंगे, फिर <coughs> अपन फंस जाएंगे। चलो आ जाइए सर, आ जाइए। क्या बोल रहा है? The S block elements are characterized by their larger atomic size, lower ionization enthalpy, invariable plus one oxidation state and solubility of their oxoacids. In the light of these features, describe the nature of their oxides, halides and oxoacids. ठीक है भैया, ये एस ब्लॉक की प्रॉपर्टीज हैं, ये एस ब्लॉक की क्या है? प्रॉपर्टीज हैं सर। कौन सी कौन सी बताओ जरा, मैंने कल लो आपको बताता हूं। पहला, larger atomic size, lower ionization enthalpy, invariable plus one oxidation state and solubility of their oxosalts. ये इसकी प्रॉपर्टीज है। और इन प्रॉपर्टीज के बिहाफ पे आपको दो तीन चीजें बतानी है। क्या बतानी है दो तीन चीजों में? पहली, उनके ऑक्साइड्स के बारे में, हेलाइड्स के बारे में और उनके ऑक्सो एसिड्स के बारे में। सॉरी, ऑक्सो सॉल्ट्स बोलो आप, आप बोलो ऑक्सो सॉल्ट्स के बारे में। हमने कहा ठीक है सर, हमने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बता देंगे ऑक्सो सॉल्ट्स के बारे में। <coughs> इजी है। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे नेचर ऑफ ऑक्साइड्स की। किसकी बात करेंगे? नेचर ऑफ ऑक्साइड्स की। अब हमसे बात करिए s block elements की, तो भैया हम लोग जानते हैं यहाँ पे तीन तरीके की ऑक्साइड्स बनाते हो आप लोग। कितने तरीके की? तीन तरीके की। एक आपकी मोनोऑक्साइड, ठीक है, फिर एक आपकी परऑक्साइड बनाते हैं ये लोग, ठीक है, फिर उसके बाद ये बनाते हैं सुपर ऑक्साइड, ठीक है। और हमने ये भी देखा था, आपने एक क्वेश्चन में पढ़ाया था कि भैया जैसे जैसे हम नीचे की तरफ जाते हैं, मतलब कि परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स की स्टेबिलिटी की बात करूं मैं, इनकी स्टेबिलिटी, इनकी स्टेबिलिटी डाउन द ग्रुप बढ़ती है सर। कहां बढ़ती है? Down the group. ऐसा क्यों? क्योंकि सर डाउन द ग्रुप क्या होता है, कैटायन का साइज भी बढ़ता है। <coughs> किसका साइज बढ़ता है? कैटायन का। तो भैया वो हैंडल करवाएगा, स्टेबलाइज करवाएगा किसको? एनायंस को। ये बड़े साइज के परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड बड़े ऑक्साइड्स के हैं, तो इनको ऊपर वाले हैंडल नहीं कर पाते, लेकिन नीचे वालों के कैटायन का साइज बढ़ जाता है तो फिर वो स्टेबलाइज कर लेते हैं किसको? परऑक्साइड्स को और सुपर ऑक्साइड्स को। इसीलिए डाउन द ग्रुप परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स की स्टेबिलिटी क्या होती जाती है? बढ़ती जाती है। हमने कहा ठीक है, क्या होती जाती है? बढ़ती जाती है। क्या होती जाती है? बढ़ती जाती है। इतनी बात क्लियर है? किस किस को क्लियर है? एक बार हाथ ऊपर करो जल्दी। मुझे तो क्लियर है, एक बार बाकी लोग हाथ ऊपर कर दो, किस किस को क्लियर है <coughs> जल्दी जल्दी जल्दी। मेरे को तो क्लियर है भैया, किस किस को क्लियर है हाथ ऊपर करो। कर दिया, अब पढ़ो। Alkali metals form M2O, M2O2 and MO2 type of oxides, monoxide, peroxide, superoxide. The stability of the peroxide और सुपरऑक्साइड इंक्रीजेस, मतलब परऑक्साइड और सुपरऑक्साइड की स्टेबिलिटी बढ़ती है कहां पे? As the size of metal cation increases. किसका साइज बढ़ जाता है? मेटल कैटायन का साइज अगर बढ़ जाएगा तो उसकी स्टेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, ठीक है। This is due to the stabilization of larger anion by larger cation. भाई वो कहते हैं ना, बड़े को बड़ा ही मारता है, लड़ाई हमेशा बराबरी वालों की होती है। तो अगर एनायन बड़ा है तो उसको फोड़ेगा भी कौन? कैटायन बड़ा होके। इसीलिए नीचे जाने पे कैटायन बढ़ता है, इसीलिए हमारी स्टेबिलिटी भी बढ़ती है। क्या बोलते हो? ये था नेचर ऑफ ऑक्साइड। उसने बोला ना पहले ऑक्साइड के बारे में, अब देखेंगे हेलाइड और ऑक्सो एसिड्स। तो पहले ऑक्साइड क्लियर हुआ, लो पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, इसका डाउन द ग्रुप बढ़ती है स्टेबिलिटी, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो। ले लिया, चलो अब पूरा स्क्रीनशॉट लो यहां पर, फिर अपन बात करते हैं हेलाइड्स पे और ऑक्सो सॉल्ट्स पे।
चलिए हो गया यहां तक, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, आगे बढ़े। चलिए ये ऑक्साइड्स हो गया, आप देखेंगे हेलाइड्स और ऑक्सोसॉल्ट्स के ऊपर, ठीक है सर, थोड़ा प्यार से, अच्छे से, आराम से, ठीक है। Nature of halides, alkali metals halides have general formula MX। हाँ सर बिल्कुल, आप ये मान के चलिए अल्कली मेटल्स में आप कुछ भी कर लो सर। देखिए अल्कली मेटल्स में अगर आप बात कर लें, अल्कली मेटल्स की वैलेंसी वन होती है, कुछ भी बना लीजिए सर, एमएफ बना लीजिए, एमसीएल बना लीजिए, एमबीआर बना लीजिए, चाहे आप एमआई बना लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। सबका जनरल फॉर्मूला एमएक्स ही होता है। क्यों? क्योंकि हेलोजन्स को अपन एक्स से डिनोट करते हैं। हेलोजन को किससे डिनोट करते हैं अपन? एक्स से, इसीलिए ये चलता है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं है। मैंने कहा ठीक है सर डन, मैंने कहा डन, एक तरफा तरीके से, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अब देखेंगे all halides are soluble in water, LiF is very less soluble. अब LiF के साथ ऐसा क्या है तो सुनिए सर, LiF जो होता है इसकी लैटिस एंथैल्पी बहुत ज्यादा होती है। जी हाँ, इसकी लैटिस एंथैल्पी बहुत ज्यादा होती है और इसकी हाइड्रेशन एनर्जी को ओवरकम कर देती है क्या सर? लैटिस एंथैल्पी, इसलिए ये सॉल्युबल नहीं होता in water due to its high lattice energy. Their melting and boiling point follows the trend. Sir fluorides का मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है, फिर क्लोराइड्स का, फिर ब्रोमाइड्स का और फिर आयोडाइड्स का। और ये क्यों होता है? क्योंकि सर इधर पे strong intermolecular force of attraction देखने को मिलता है, ठीक है। Increase in size of halide, lattice energy increases. बिल्कुल सर, बिल्कुल डन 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 डन। अब आते हैं ऑक्सो एसिड्स पे। किस पे आते हैं बेटा? ऑक्सो एसिड्स पे। Oxo salts of alkali metals are generally soluble in water and thermally stable. And thermally क्या होते हैं? स्टेबल होते हैं। ऑक्सो सॉल्ट्स का मतलब क्या होता है? <coughs> सल्फेट्स, कार्बोनेट्स एंड आपका बाइकार्बोनेट्स एंड आपका बाइकार्बोनेट्स, ये होते हैं सर, ठीक है। क्या होता है? सल्फेट होता है, कार्बोनेट होता है और अपने बाइकार्बोनेट्स, ये होते हैं अपने ऑक्सो सॉल्ट्स, ठीक है। ये जनरली सॉल्युबल भी होते हैं वाटर में और अगर देखा जाए तो थर्मली स्टेबल भी होते हैं। क्या होते हैं? थर्मली स्टेबल भी होते हैं। मैंने कहा ठीक है सर, फिर तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं अगर थर्मली स्टेबल है तो। फिर आगे देखिए, एज इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर इंक्रीजेस, अगर electropositive character increases down the group तो इनकी स्टेबिलिटी भी बढ़ती चली जाती है। <coughs> रीजन बताता हूं, सर क्या होता है, ये जो कार्बोनेट्स है या ये जो बाइकार्बोनेट्स है, इनका साइज होता है बड़ा, ये लार्जर साइज के एनायन होते हैं। तो अगर इनसे कोई पंगा ले सकता है, इनको कोई अगर चुपचाप करा के बैठ सकता है, तो उसके लिए हमें लार्जर पॉजिटिव चार्ज भी चाहिए। लार्जर क्या चाहिए? पॉजिटिव चार्ज चाहिए। और लार्जर पॉजिटिव चार्ज कब मिल सकता है? जब आप नीचे की तरफ जाओ। इसीलिए नीचे जाने पे स्टेबिलिटी बढ़ती है, क्योंकि वहां पर लार्जर पॉजिटिव चार्ज मिलता है। तो देखिए, electropositive character increases down the group, stability of carbonate and bicarbonate increases, increases. जल्दी जल्दी फटाफट इतना नोट डाउन करिए, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं है। जल्दी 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 नोट डाउन करिए, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। डन हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी? जल्दी जल्दी जल्दी, चलो डन कर लिया स्क्रीनशॉट। सर स्क्रीनशॉट बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा, ये लीजिए। अब बात करेंगे अपन क्वेश्चन नंबर 47। सर ठीक है, सेकंड आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए, present a competitive accounts of an alkali and alkaline earth metal with respect to the following characteristics. मतलब हमको अल्कली मेटल और आपके सिंपल सी बात है अल्कलाइन अर्थ मेटल, इनको कंपेयर करके चलना है। ठीक है, काय काय में आयनिक कंपाउंड कौन बनाता है, कोवेलेंट कंपाउंड कौन बनाता है, nature of oxides and solubility में क्या फर्क है, फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सीसॉलिड्स और सॉल्युबिलिटी ऑफ ऑक्सीसॉल्ट्स और थर्मल स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सोसॉल्ट्स, इन सब पे अपन को बात करनी है। इन सब पे अपन को क्या करनी है, बात करनी है। मैंने कहा ठीक है सर कर लेंगे बात, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, तो इसमें आने वाला है मजा, इसमें आने वाला है सर जी मजा, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली। मैंने कहा डन। <coughs> चलो सर, सबसे पहले अल्कली मेटल्स मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। सर अल्कली मेटल्स में ऐसा क्या होता है? मैंने कहा देखो ना, all alkali metals except lithium forms ionic compound. Sir सब सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम, एक भी कुछ नाटक नहीं करेगा, सबके सब आयनिक बनाएंगे, बस एक व्यक्ति को छोड़ के। इनके ऊपर वाला जो बैठा है ना लिथियम बाबू, वो सुनता नहीं है किसी की। ये जो लिथियम बाबू है ना, ये किसी की नहीं सुनता।
<coughs> किसी की नहीं सुनता। कौन? ये लिथियम बाबू। मैंने कहा ठीक है सर, ठीक है पक्का। चलो अब क्या होता है सर, जब हम नीचे की तरफ जाते हैं तो हमने पढ़ा है ऊपर बनाता है लिथियम ऑक्साइड, फिर नीचे जाने पे सोडियम ऑक्साइड, सबकी मैं अभी मोनोऑक्साइड ही बना रहा हूं, परऑक्साइड सुपर ऑक्साइड नहीं। फिर नीचे आता है पोटेशियम ऑक्साइड, फिर आता है रुबिडियम ऑक्साइड, फिर आएगा सीजियम ऑक्साइड। तो सर नीचे जाने पे जो ऑक्साइड्स होती हैं उनकी सॉल्युबिलिटी बढ़ती जाती है। पता है क्यों? ऊपर की जो ऑक्साइड्स होती है वो ज्यादा स्टेबल होती है। जी हाँ, ये वाली ऑक्साइड ज्यादा स्टेबल होती है क्योंकि इनकी लेटेस्ट एनर्जी ज्यादा होती है। अब नीचे जाने पे साइज बढ़ता है तो लेटेस्ट एनर्जी कम हो जाती है, और लेटेस्ट एनर्जी अगर कम हो गई तो हाइड्रेशन एनर्जी बढ़ जाएगी और सर ये आसानी से सॉल्युबल हो जाएंगी। इसलिए the solubility of oxides of alkali metal increases down the group, increases down the group. जल्दी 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 जल्दी, बिल्कुल जल्दी, अच्छे से, एकदम बढ़िया तरीके से चलेंगे, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये सबके सब सारे अल्कली मेटल्स आपके कार्बोनेट्स बना लेते हैं M2CO3, सल्फेट्स बना लेते हैं M2SO4 और नाइट्रेट्स भी बना लेते हैं, ऐसे सब फॉर्म कर लेते हैं। कौन? अल्कली मेटल्स। तो हमने कहा ठीक है सर, मान लेते हैं all alkali metals form oxo acids such as carbonate, sulphates and nitrates. मैंने कहा गुड गुड भैया, तीनों दिल बना लेना अगर तीनों चीजें क्लियर हो तो। एक बार कमेंट में फायर वाला इमोजी आ जाना चाहिए, एक बार कमेंट में फायर वाला इमोजी आ जाना चाहिए, जल्दी जल्दी जल्दी, एक बार कमेंट में फायर वाला इमोजी आ जाना चाहिए भाई, बढ़िया तरीके से। मैं नहीं जानता हूं, मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता, मैं तो बात ही नहीं करने वाला हूं। क्लियर? जल्दी जल्दी जल्दी, बिल्कुल डन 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 डन। चलो हो गया, चलिए चलो डन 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 डन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, आगे बढ़ जाएं। चलिए बिल्कुल, ये लो, क्या बोल रहा है? The solubility of carbonates and sulphate increases down the group. ठीक है भैया, तो मैंने क्या कहा था, सॉल्युबिलिटी नीचे जाने पे क्यों बढ़ रही है? क्योंकि भैया सिंपल सी बात है, नीचे जाने पे आपकी हाइड्रेशन एनर्जी बढ़ जाएगी as compare to lattice energy, और अगर लेटेस्ट एनर्जी को ओवरकम कर गई हाइड्रेशन एनर्जी तो ये लोग आसानी से क्या हो जाएंगे, सॉल्युबल हो जाएंगे। तो आपके कार्बोनेट्स कार्बोनेट्स, आपके सल्फेट्स, ये आसानी से सॉल्युबल हो जाते हैं डाउन द ग्रुप। क्या हो जाते हैं सर? डाउन द ग्रुप। मैंने कहा ठीक है sir. Carbonates and sulphates of lithium decomposes on heating while the stability of carbonate and sulfates of other metals increases down the group. Sir ऊपर के जो होते हैं बहुत जल्दी टूट जाते हैं। जैसे कार्बोनेट्स ऑफ लिथियम की मैं बात करूं तो सर लिथियम कार्बोनेट की अगर अपन बात करें तो वो थोड़ी सी हीट में टूट जाता है <coughs> और वो बना लेता है lithium oxide plus carbon dioxide. तो अब बात समझना सर, क्योंकि सर इसके कंपैरिजन में ये वाली ऑक्साइड बहुत ज्यादा स्टेबल होती है। तो भैया हर कोई चाहता है हम स्टेबल हो जाएं, तो वो सोचता भैया तुम नहीं तो कोई और सही, कोई और नहीं तो कोई और सही, तो वो लिथियम ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि ये एकदम अनस्टेबल होता है, ये एकदम अनस्टेबल होता है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। मैंने कहा ठीक है डन, मैंने कहा बहुत शानदार, लाजवाब, ठीक है चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, डन। ये अल्कली मेटल्स के बारे में बातें थी, किसके बारे में थी? अल्कली मेटल्स। अब आते हैं अपन अल्कलाइन अर्थ मेटल। ठीक है सर, सर जल्दी चलेंगे, हाँ भाई जल्दी चलना है। अल्कलाइन अर्थ मेटल, ठीक है आ जाओ। All alkaline earth metal except beryllium forms ionic compound. ठीक है सर जी, मतलब इनके में यही लफड़ा है, इनके में भी ये पहला वाला तेज चल रहा है, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, मतलब ये सब के सब एक समान चल रहे हैं। ये सब बोल रहे हैं सर जी हम आपकी बात मानते हैं, हम आयनिक कंपाउंड बना लेंगे, हम आयनिक कंपाउंड बना लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन ये जो ऊपर बैठा व्यक्ति है, कौन सा? ये ऊपर वाला, <coughs> ये जो है ये कह रहा है मैं तो कोवलेंट ही बनाएगा, ये कह रहा है मैं तो कोवलेंट ही बनाएगा, ये कह रहा है मैं तो कोवलेंट ही बनाएगा। मैंने कहा ठीक है बना ले भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, अब सुनिए, the solubility of oxides magnesium, calcium, strontium, barium increases from magnesium to barium, BOS however is covalent and insoluble in water. दूसरी बात सर, नीचे जाने पे ऑक्साइड्स की सॉल्युबिलिटी बढ़ रही है, पता है क्यों? क्योंकि ऊपर वाली ऑक्साइड्स होती है वो ज्यादा स्टेबल है सर, उनकी लेटिस एनर्जी इतनी ज्यादा है कि वो पानी में घुलना ही नहीं चाह रहे हैं, ठीक है। और नीचे जाने पे वो उनकी स्टेबिलिटी कम हो रही है, उनकी लेटिस एनर्जी कम हो रही है और हाइड्रेशन एनर्जी बढ़ गई, जिससे वो आसानी से सॉल्युबल हो जाएंगे। तो इस पॉइंट में भी कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए थी, ठीक है। ये लोग भी बना लेते हैं भैया oxo acids. All alkaline earth metal forms oxo salts such as carbonate, sulphates and nitrates, ये भी सब तैयार करके रखते हैं। तो ये लीजिए तीन पॉइंट इसके भी क्लियर हो गए हैं। अभी दो पॉइंट्स और बताऊंगा, पहले इतना नोट डाउन करो जल्दी जल्दी जल्दी।
अभी दो पॉइंट्स पे और बात करेंगे अपन। जल्दी जल्दी जल्दी, हो गया, डन, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, बिल्कुल बढ़िया, लाजवाब, एक नंबर। ठीक है, चलो दो पॉइंट्स और कवर कर लेते हैं फटाफट, फिर आगे चलते हैं। ठीक है, The carbonates and sulfates of alkaline earth metal all decomposes on heating, but the temperature of their decomposition increases down the group, their thermal stability increases. Sir नीचे जाने पे इनकी थर्मल स्टेबिलिटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। ऊपर वाला जल्दी टूट जाते हैं क्योंकि मैंने कहा था ये टूट के क्या करते हैं, स्टेबल ऑक्साइड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, और नीचे जाके इनकी थर्मल स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो ये कंपैरिजन हो गया दोनों के बीच में। किन के दोनों के बीच में कंपैरिजन हो गया सर? सर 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 मैंने कहा हाँ बोलो तो सर, अल्कली मेटल और अल्कलाइन अर्थ मेटल के बीच में कंपैरिजन हो गया। ठीक है, अल्कली मेटल और अल्कलाइन अर्थ मेटल के बीच में कंपैरिजन हो गया। ठीक है ठीक है, अल्कली मेटल्स और अल्कलाइन अर्थ मेटल के बीच में कंपैरिजन हो गया। देखिए जल्दी, देखिए जल्दी जल्दी जल्दी, कोई भी दिक्कत हो तो बताइए। चलो चलो डन डन। अगला भाई ये बढ़िया क्वेश्चन है, लिक्विड अमोनिया वाला, ये क्वेश्चन बढ़िया है। When a metal of group 1 was dissolved in liquid ammonia, the following observations were obtained. Sir ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, पता है इसमें बहुत सिंपल से क्वेश्चंस पूछता है कि जब हम ग्रुप 1 के मेटल को डालते हैं किसके अंदर, लिक्विड अमोनिया के अंदर, तो कई सारे ऑब्जर्वेशंस देखने को मिले। ब्लू कलर मिलता है हमें, तो सर यहां पर क्या होता है, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन्स मिल जाते हैं हमें वहां पर, इसकी वजह से ब्लू कलर देखने को मिलता है। फिर ये कलर चेंज होकर ब्राउन्स के और ब्रॉन्ज के हो जाता है, तो भैया वो जो अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन थे वो बाउंड हो जाते हैं, कहीं पर बिजी हो जाते हैं, कहीं पर चले जाते हैं, जिसके चक्कर में ये हमें देखने को मिलता है। मैंने आपको यही आंसर्स बता दिया, लेकिन मैं अभी आप क्लियर करूंगा, चलते हैं देखते हैं पर। ठीक है, सारी चीजें बताएंगे सर, पहले एक बार क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर 48। ठीक है ठीक है, the reaction takes place when the alkali metals is dissolve in liquid ammonia. Sir ये बनता है, <coughs> मेटल को लिक्विड अमोनिया में डाल दिया तो इस तरीके से, और ये जो दिख रहा है ना अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन, ये होता है। हाँ बड़ी पेंसिल, इसको कहते हैं क्या कहते हैं इसको? अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन। क्या कहते हैं इसको? अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और इसी के वजह से अपन को क्या देखने को मिलता है? Blue colour. सर सर आपने पढ़ा है ना कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं ये एक्साइट और डी एक्साइटेशन करते हैं, जिसके चलते कलर देखने को मिलता है, तो ब्लू कलर मिलता है। The blue colour of the solution is due to the presence of ammoniated electron which absorb light in the visible region of light and thus imparts a blue colour to the solution. तो कौन सा कलर देखने को मिलता है? Blue colour. सर सर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन के वजह से इंपॉर्टेंट है। तो 16 17 चाँद सितारे सब लगा लो इस पे, ये लो भाई 16 17 चाँद सितारे सब लगा लो इसके ऊपर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल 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 बिल्कुल। <coughs> चलिए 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 चलिए, डन, पक्का। ये लीजिए भैया, ब्लू कलर बना दिया मैंने, ये देखो ब्लू कलर बना दिया मैंने, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल। चलें, चलो आगे देखते हैं अब क्या होता है। सर फिर ये जो इलेक्ट्रॉन था ना ये बाउंड हो जाता है। क्या हो जाता है? बाउंड हो जाता है। मैं बताऊँगा कैसे बाउंड हो जाता है। <coughs> देखिए हमारे पास मेटल है ये, हमारे पास इलेक्ट्रॉन भी है जो ब्लू कलर इंपैक्ट कर रहा था, ठीक है, और साथ ही साथ हमारे पास क्या है? अमोनिया है। अब क्या होता है सर, समझना, बात को समझना बेटा बिल्कुल बढ़िया तरीके से। सर बेसिकली ये जो इसमें से अपन इसको ऐसा लिख सकते हैं, एक एच का इलेक्ट्रॉन छुड़ा लिया तो ये इससे कंबाइन होकर बना लेता है M N H two plus. अब ये H प्लस क्या करता है? इलेक्ट्रॉन लेता है और काय में कन्वर्ट हो जाता है? हाइड्रोजन गैस में, कुछ इस तरीके से। तो भैया ये इलेक्ट्रॉन वैनिश्ड हो गया, ये इलेक्ट्रॉन जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना कोई रहे ना अपना, चलो निकल लिया। तो sir in concentrated solution the blue colour changes to bronze colour due to the formation of metal ion clusters. The blue solution of keeping for some time liberated hydrogen slowly with the formation of amine, with the formation of amine. भैया वो इलेक्ट्रॉन गया तो आपका ब्लू कलर भी गया, वो इलेक्ट्रॉन गया तो आपका ब्लू कलर भी गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो डन।
चलो चलो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बढ़िया जा रहे हैं, बढ़िया जा रहे हैं, बढ़िया, एक नंबर। ठीक है, ठीक है, ओके, चलो खत्म। अच्छा हाँ सर, इसका रीजन मैं आपको पहले भी दे चुका था। The stability of peroxide and superoxide of alkali metals increases as we go down the group. Explain giving reason, give reason. Reason क्या था? जब हम नीचे जा रहे थे <coughs> हम्म, नीचे जाने पे क्या होता है सर? लार्जर साइज कैटायन, क्या है? लार्जर साइज कैटायन नीचे जाने पे, ठीक है। और क्या होता है सर, ये जो परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स होते हैं, ये जो परऑक्साइड है या फिर ये अपना जो सुपर ऑक्साइड है, <coughs> ये जो परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड्स है, ये लार्जर एनायंस होते हैं। क्या होते हैं सर? लार्जर एनायंस, मतलब इनका साइज बड़ा होता है सर। लार्जर एनायन मतलब इनका साइज बड़ा होता है। और इनको कौन संभालेगा सर? लार्जर साइज कैटायन ही संभालेंगे। इनको कौन संभालेगा? लार्जर साइज कैटायन ही संभालेंगे। इसीलिए नीचे जाने पे इनकी स्टेबिलिटी क्या हो जाती है? बढ़ जाती है सर। क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। ये बस मेन फंडा इनका है, ये बस इनका मेन फंडा है। मैंने कहा ठीक है सर, अगर है तो अच्छी बात है, है तो अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात यहां पर अपन को देखने को नहीं मिल रही। मैंने कहा okay, done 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 done, बिल्कुल सही है, डन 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 डन, एक नंबर। चलिए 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 चलिए, अब पढ़ेंगे इसने क्या बोला, क्योंकि भाई इसका बोलना भी तो इंपॉर्टेंट है। चलो, as the size of alkali metal increases, the stability of peroxide and superoxide increases. देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो? हम्म, स्टेबिलिटी ऑर्डर फॉर सुपरऑक्साइड, देखो KO2, rubidium O2, caesium O2, this is due to the stabilization of larger anion by larger cation. यही तो मैंने कहा था, <coughs> बड़े को बड़ा ही संभाल सकता है, तो लार्जर एनायन को लार्जर कैटायन ही संभालेगा एक तरफा तरीके से। मैंने कहा ठीक है। The reactivity of Alkali metal towards oxygen to form different oxide is due to the strong positive field around each alkali metal cation. Each alkali metal cation, ये बात आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको अपनी ऑक्साइड्स की स्टेबिलिटी बढ़ानी है तो उनका साइज देखिए। अगर आप बात कर रहे हो परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड, उनका साइज बड़ा है तो उनके साइज बड़े होने की वजह से उनको लार्जर कैटायन चाहिए जो कि कहां मिलेंगे, नीचे, इसलिए डाउन द ग्रुप इनकी स्टेबिलिटी बढ़ती है। जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे सर, स्क्रीनशॉट बराबर तरीके से चलते रहने चाहिए, स्क्रीनशॉट में गलती नहीं होनी चाहिए। चलो भाई जल्दी जल्दी जल्दी, बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन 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 डन, जल्दी हो गया। चलो अब आगे देखते हैं थोड़ा। भैया इनने पूरा पूरा विस्तार से बताया होगा भाई, टेंशन मत लो। As we move from lithium to cesium, the size of the cation increases. Lithium is the smallest cation. It does not allow O2 minus to react with O2 further, hence it forms oxide. ये सिर्फ ऑक्साइड बना के रह जाता है, कौन? लिथियम, क्योंकि उसका साइज उतना बड़ा नहीं है। Sodium is larger than lithium but its positive field is weaker than lithium, so it cannot prevent the conversion of O2 minus into O2 2 minus peroxide. तो ये क्या कर लेता है, कन्वर्ट कर लेता है, और वो क्या बनाता है, परऑक्साइड बनाता है। तो सोडियम के लिए जो सबसे बढ़िया मिलता है वो आपको क्या मिलता है, Na2O2, मतलब आपको परऑक्साइड बनी हुई मिलती है। क्या बनी हुई मिलती है? परऑक्साइड बनी हुई मिलती है। तो ये देखिए, ऑक्साइड से ये कन्वर्ट होता है परऑक्साइड में, और परऑक्साइड से ये कन्वर्ट होता है सुपर ऑक्साइड में। काय में कन्वर्ट होता है सर? सुपर ऑक्साइड में। देख लो, देख लो भाई, देख लो, जल्दी देख लो, जल्दी जल्दी, फुल टू देखते चलो तभी मजा आने वाला है। फुल टू देखते चलो तभी मजा आने वाला है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन डन भाई डन, एक नंबर। चलिए आगे देखेंगे। The larger K plus, Rb plus और CS plus ion permit O2 2 minus to react with O2 forming superoxide. यहीं पर सुपरऑक्साइड बनता है। Furthermore, increases stability of peroxide or superoxide with increase in the size of the metal ion is due to the stabilization of larger anion by larger cation, higher lattice energy. Higher lattice energy. ज्यादा स्टेबलाइज करेगा तो भैया लैटिस एनर्जी तो ज्यादा होगी ही, तभी हम उसको स्टेबिलिटी का कारण मानते हैं, तभी हम उसको स्टेबिलिटी का कारण मानते हैं। डन, तभी हम उसको स्टेबिलिटी का कारण मानते हैं। हो गया स्क्रीनशॉट, डन। चलो ओके, क्वेश्चन नंबर 50।
क्वेश्चन नंबर 50, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल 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 अच्छा क्वेश्चन है। क्या है जरा शुरू। When water is added to compound A of calcium, solution of compound B is formed. ठीक है, एक कोई कंपाउंड ए है, उसमें अपन ने क्या मिलाया, वाटर, तो क्या बनेगा, कंपाउंड बी बनेगा। क्या बनेगा, कंपाउंड बी बनेगा। मैंने कहा ठीक है sir. When carbon dioxide is pass through the solution, फिर इस कंपाउंड बी में जैसे ही हमने कार्बन डाइऑक्साइड पास कराई तो it turns milky due to the formation of compound C. तो ये कंपाउंड सी बना जिसके वजह से ये मिल्कीनेस हो गया। ठीक है, okay. If excess of CO2 is pass, फिर अगर मैंने इसमें एक्सेस ऑफ CO2 पास करी तो आपका कंपाउंड डी बना, जो हो गया आपका क्या सर, इससे क्या हुआ, मिल्कीनेस डिसअपियर, मिल्कीनेस डिसअपियर। चलो मिल्कीनेस डिसअपियर, ठीक है सर। अब एक बात बताओ सर, CO2 वगैरह की बात हो रही है, मिल्कीनेस आने की बात हो रही है, ये सब तो मेरे हिसाब से सर ये क्लास टेंथ वाली रिएक्शन है, बिल्कुल व्हाइट वॉशिंग वाली। हाँ क्लास टेंथ वाली रिएक्शन है, व्हाइट वॉशिंग वाली। पता है कैसे, कंपाउंड ए जो है वो हो सकता है क्विक लाइम CaO, ठीक है, उसकी रिएक्शन पानी के साथ, तो शायद बना दे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसको स्लेक लाइम कहते हैं, ठीक है। फिर जैसे ही स्लेक लाइम में आपने CO2 डाला तो मिल्कीनेस पता है क्यों आती है, क्योंकि बनता है कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। और फिर जैसे ही आपने इसमें CO2 एक्सेस में डाला तो शायद बनेगा कैल्शियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम बाइकार्बोनेट। तो यहां पर शायद आपको ये ए मिल गया, आपको यहां पर शायद ये बी मिल गया, और आपको शायद यहां पर ये सी मिल गया, और यहां पर आपको शायद डी मिल गया। चेक करके बताओ सही किया है कि गलत, चेक करके बताओ सही किया है कि गलत, जल्दी, कोई तकलीफ तो नहीं है, सही किया है कि गलत, चेक करके बता दो भाई एक बार। मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत की बात मेरे को लग नहीं रही है। क्या बोलती पब्लिक, क्या बोल रही है पब्लिक, जल्दी।
जल्दी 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 <clears throat> जल्दी जल्दी जल्दी, चलो। <clears throat> तो अपना ये बन गया quick lime, slaked lime, calcium carbonate. अरे भाई कैल्शियम बाइकार्बोनेट दो वैलेंसी वाला है, रुक जाओ रुक जाओ, ये ऐसा होगा, ठीक है। इसके वजह से अपनी मिल्कीनेस चली जाती है, क्योंकि ये सॉल्युबल होता है वाटर में। अगर ये सॉल्युबल हो गया वाटर में तो फिर भैया मिल्कीनेस दिखेगी नहीं, ठीक है। चलो अब आके देखो, ए आपका कैल्शियम ऑक्साइड, बी आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, सी आपका कैल्शियम कार्बोनेट और डी आपका कैल्शियम बाइकार्बोनेट। और कैल्शियम बाइकार्बोनेट सॉल्युबल होता है, calcium bicarbonate soluble in water, hence milkiness of solution disappear on passing excess of carbon dioxide into the solution of compound B. तो जब भैया बी के अंदर <coughs> बी के अंदर एक्सेस ऑफ CO2 को आप मिला दोगे, बहुत ज्यादा CO2 को अगर आप उसके अंदर डाल दोगे तो भैया लास्ट में आपका कंपाउंड डी बनता है जो सॉल्युबल होता है वाटर में और मिल्कीनेस गायब हो जाती है, मिल्कीनेस गायब हो जाती है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली है। जल्दी जल्दी जल्दी, बिंदास तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए कर लिया, कोई दिक्कत तो नहीं, समझ में आया ना सर? सब बिल्कुल इजी है और समझ में आना चाहिए सर। सर अगर गलती हो रही है ना फिर मजा नहीं आएगा सर, ठीक है, इसलिए लगे रहो पूरी जान से, एकदम शान से, एकदम बढ़िया तरीके से और मजेदार तरीके से, ठीक है सर। <coughs> हाँ, lithium hydride can be used to prepare other useful hydrides. Beryllium hydrides is one of them. Suggest a route for the preparation of beryllium hydride starting from the, uh, starting from lithium hydride. Writes chemical equation involved in the process. ठीक है सर, ठीक है सर। सर मजेदार है, मैं आपको बताता हूं, देखिए क्या होता है। देखो, अरे यार ये आपके सामने क्यों आ जाता है पूरा, ठीक है। देखो सबसे पहले लिथियम हाइड्राइड ये ले लिया अपन ने, ठीक है। इसकी रिएक्शन एल्यूमिनियम क्लोराइड Al2Cl6 या AlCl3 भी ले लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब इसकी रिएक्शन होती है तो सर एक ऐसा कंपाउंड बनता है जिसकी आप पता है बाद में चिल्ला चिल्ला के बोलोगे हाँ सर इसकी तो बात ही अलग है। ये लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड क्या बनता है सर? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड।
सर ये बहुत तगड़ा रिड्यूसिंग एजेंट है, हाँ बहुत तगड़ा रिड्यूसिंग एजेंट, इसके आगे किसी की बोलती नहीं चलती सर। आप चेक कर सकते हैं पीछे, ये देखिए, रुको इसको अच्छी जगह से रखना पड़ेगा फिर ये हो पाएगा काम। इसका काम बहुत निराला है सर, इसका काम बहुत निराला है। देखो मैं बताता हूं, है क्या होता जगह, हाँ है, है। <coughs> ये देखिए, lithium hydride, aluminium chloride, lithium aluminium hydride और L I C L, L I C L, ठीक है। अब देखो क्या होता है, अब क्या होता है समझना सर। ये जो बन गया ना लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, हम्म, इसकी रिएक्शन हम करवाते हैं पता है किससे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज से, बेरिलियम क्लोराइड। क्योंकि हमें उसने बोला है सर आप तो बेरिलियम हाइड्राइड बना के दिखाओ, दम है तो हमने कहा बना देंगे, डरते थोड़ी है रे। तो ये बन गया हमारा बेरिलियम हाइड्राइड प्लस लिथियम भी क्लोराइड बनाएगा और एल्यूमिनियम भी क्लोराइड बनाएगा। ये इस तरीके से, इस तरीके से आपका कंपाउंड तैयार है और ये आपका बन गया बेरिलियम हाइड्राइड। ये लो, क्लियर, एक बार देख लो बिल्कुल बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आई है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आई है। <coughs> चलो चलो, डन डना डन डन, बढ़िया लाजवाब। क्लियर हुआ? बिल्कुल क्लियर हुआ सर। क्या है सर, क्लियर हुआ? बिल्कुल क्लियर हुआ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Done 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 done, clear, पक्का डन, ठीक है सर, डन। मैंने कहा ओके सर, तो आ जाओ यहां पर। क्या बोल रहा है sir? An element of group 2 forms covalent oxide which is amphoteric in nature and dissolve in water to give an amphoteric hydroxide. Identify the element and write the chemical reaction of the hydroxide of the element with an alkali and an acid. हाँ, आपको क्या लगता है ग्रुप 2 में कौन होगा? कौन है वो, कौन है, कहां से वो आया, कौन है सर? देखिए ग्रुप 2 में है ही कौन, पता है आपको लफड़े कौन <coughs> करता है?
जी हाँ, ये बात बेरिलियम ऑक्साइड की है जो खुद कोवेलेंट ऑक्साइड है, जो क्या है, कोवेलेंट ऑक्साइड है। ये बेरिलियम ऑक्साइड की बात है जो क्या है, कोवेलेंट ऑक्साइड है। देखिए सर समझाता हूं मैं आपको, ये देखिए बिल्कुल, because of small size and comparatively high electron negativity of beryllium, beryllium oxide is covalent and insoluble in water. तो पानी में नहीं घुलता और ये एक एम्फोटेरिक नेचर की होती है। It is amphoteric in nature and dissolve in acids as well as alkalis. अच्छा, <coughs> एम्फोटेरिक का नेचर का मतलब क्या होता है? एम्फोटेरिक का मतलब होता है जो एसिड से भी रिएक्ट कर ले और जो बेस से भी रिएक्ट कर ले। हमने कहा अच्छी बात है सर, करके तो दिखाओ सर, करके तो दिखाओ। हमने कहा लो ये लो, ज्यादा टाइम थोड़ी लगेगा। अब मुझे बस एक चीज बताओ, HCl क्या है? एसिड। तो एसिड के सामने ये बन जाएगी बेस। बेस अब ये चिल्लाएगी अरे मैं बेस हूं, मैं क्या हूं, बेस हूं। तो भैया लीजिए, बेस और एसिड तक आके क्या बन जाएगा, beryllium chloride plus H2O। ये लीजिए पानी पानी हो गई, ये लीजिए पानी पानी हो गई, कोई दिक्कत की बात नहीं। मैंने कहा डन। अब आगे देखो, अगर मान लो इसकी रिएक्शन NaOH के साथ करवा रहे हो तो NaOH क्या है, बेस। तब ये चिल्लाता है कि भाई हम तो एसिड हैं, और जब एसिड और बेस दोनों बता रहे हैं तो क्या कहलाएंगे सर, एम्फोटेरिक। सर सर क्या कहलाएंगे, एम्फोटेरिक इन नेचर। और इसका फॉर्मूला बनता है Na2BeO2 plus water, plus water. ये जो होता है इसको कहते हैं सोडियम बेरिलेट। क्या कहते हैं, सोडियम बेरिलेट। क्या कहते हैं, सोडियम बेरिलेट। एक बार देख लो sir, sodium beryllate, sodium beryllate, जल्दी, सोडियम बेरिलेट, ठीक है। यहां देखो, barium oxide plus HCl, beryllium chloride plus H2O, यही होने वाला है। Beryllium oxide plus NaOH, sodium beryllate plus H2O। तो यहां पर एक बार ऊपर उसने बेस बन के काम करा और नीचे एक बार उसने एसिड बन के काम किया। ये एसिड और ये बेस। चलो जल्दी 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 जल्दी, बिल्कुल बढ़िया और शानदार तरीके से डन हो जाए तो बता दीजिए एक बार, जल्दी हो जाए तो बता दीजिएगा। कंफर्म?
कंफर्म? चलो ये लीजिए sir. Ions of an element of group 1 participate in the transmission of nerve signal and transport of sugar and amino acids into cells. ठीक है सर, ऐसा कौन सा आयन है ग्रुप वन का जो पार्टिसिपेट करता है transmission of nerve signals, nerve signals में पार्टिसिपेट करता है, transport of sugar and amino acids in cells, इसमें भी पार्टिसिपेट करता है। दिस इम्पार्ट्स येलो कलर। पहली बात तो उन्होंने ग्रुप वन का एलिमेंट बोला है, ग्रुप वन में मेरे को लगता है एक ही बंदा काम में है इन लोग के, थोड़ा थोड़ा मेरे को लग रहा है ग्रुप वन में सोडियम की बात हो सकती है, सोडियम आयन की, ठीक है, वो मेरे को जहां तक पता है कि नर्व में और ट्रांसपोर्टेशन इस सब में। This element imparts yellow colour. लो भैया ग्रुप वन में तो एक ही बंदा है जो येलो कलर दिखा सकता है फ्लेम टेस्ट पे, और वो यही है। Yellow colour to the flame test and forms an oxide and an peroxide with oxygen. देख रहे हो, परऑक्साइड भी सोडियम बनाता है। Identify the element and write chemical reaction to show that the formation of its peroxide. Why does this element imparts color to the flame? ठीक है, <coughs> आंसर है सर सोडियम आयन, आंसर है सोडियम आयन। ठीक है, आप जानते हो परऑक्साइड के नेचर में क्या होता है, सोडियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है और बनाता है Na2O, सोडियम मोनोऑक्साइड। लेकिन ये फर्दर ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है और सबसे स्टेबल ऑक्साइड तैयार करता है जो होती है इसकी परऑक्साइड है Na2O2। क्या ये कहलाती है इसकी परऑक्साइड? क्या कहलाती है ये परऑक्साइड, जो इसको चाहिए होती है। जल्दी दोनों रिएक्शन लिखिए फिर मैं आगे बताता हूं। पहले जल्दी दोनों रिएक्शन लिखिए फिर मैं आगे बताता हूं आपको। जल्दी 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 पहले ये दोनों लिखिए फिर मैं आपको आगे बताता हूं। बिंदास तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्लियर हुआ? हो गया? डन। चलो देखो, The yellow colour flame in the flame test indicates that the alkali metal must be sodium और sodium plus ion participate transmission of nerve signal. Sodium reacts with oxygen to form a mixture of sodium peroxide and sodium oxide, ये बनाता है। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी। अब आगे देखो, सोडियम ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या बनाया, सोडियम ऑक्साइड जो कि माइनर है। फिर वो फर्दर रिएक्ट करता है और बनाता है सोडियम परऑक्साइड जो कि मेजर होता है, और सबसे इंपॉर्टेंट आपको यही देखने को मिलता है। फिर हम जानते हैं कि सर जब हम इसको हीट करते हैं तो इसके पास इलेक्ट्रॉन होता है, वो इलेक्ट्रॉन एक्साइट करके एनर्जी लेके ऊपर चला जाता है। एक्साइट करके <coughs> आपने एनर्जी दी फ्लेम टेस्ट में तो ये कहां चला जाता है, ऊपर हो जाता है एक्साइट में। <coughs> लेकिन मैं कहता हूं वो कभी ना कभी तो वापस आएगा, और जब होगा डी एक्साइटेशन, डी एक्साइटेशन, तब वो वापस आएगा, और जब वापस आएगा तो एक एनर्जी को लिबरेट करेगा, और वो एनर्जी येलो कलर की हमको विजिबल रीजन में देखने को मिलती है। क्या होती है? विजिबल रीजन में हमको येलो कलर की देखने को मिलती है। इस पर मैं पहले भी बात आपके साथ कर चुका हूं। When sodium metal or its salt is heated in Bunsen flame, the flame energy causes an excitation of outermost electron which on reverting back to initial energy level. पहले वो उड़ जाएगा एनर्जी लेके, फिर वो वापस आएगा, gives out the absorb energy. तो जो एनर्जी उसने एब्जॉर्ब की थी उसको वो बाहर निकालेगा as visible light and complementary color of the absorbed color becomes visible in the flame. That's why the sodium imparts a yellow color to the flame. इसी वजह से सोडियम कौन सा कलर दिखाता है सर जी? येलो कलर दिखाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। तो सर ये था आपका ये क्वेश्चन जो कि मैंने करवा दिया है एंड। जल्दी देख लो अब यहां तक, जल्दी देख लो, यहां तक पूरा खत्म करवा दिया है फटाफट तेजी में। कोई दिक्कत, कोई परेशानी मेरे हिसाब से तो नहीं होनी चाहिए सर। क्लियर है? चलो क्लियर है जी सर, क्लियर है ना सर? क्यों टेंशन ले रहा हूं? हाँ सर क्लियर है ना, कोई दिक्कत नहीं। Yellow colour to the flame, yellow colour to the flame. चलो बढ़े आगे बढ़े, चलो। ओ सर ये तो एंड आ गया। मैंने कहा हाँ यार एंड तो मेरे को भी दिख रहा है, एंड तो मेरे को भी दिख रहा है भाई, एंड तो मेरे को भी दिख रहा है भाई। अब क्या कर सकते हैं, एंड आ गया तो आ गया सर, कुछ नहीं करा जा सकता। ठीक है सर, तो सर यहां पर आपका पूरा एस ब्लॉक समाप्त होता है।
एस ब्लॉक क्लियर हो गया एक तरफा तरीके से। एस ब्लॉक क्लियर हो गया एक तरफा तरीके से। कोई दिक्कत तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। एक तरफा तरीके से एस ब्लॉक क्या कर दिया है, खत्म कर दिया है। तो सर प्लीज जो मैं हर बार बोलता हूं आज फिर बोलूंगा। क्या बोलोगे सर, हर बार क्या बोलते हो? बेटा सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। नहीं तो आप लोग जो चिल्लाते हो ना बार बार, सर इलेवेंथ का नहीं मिल रहा सर, सर ट्वेल्थ का नहीं मिल रहा सर, सर लाइव कब होंगे हमें समझ में ही नहीं आता है, सर ये हमें पीसीएम का समझ में नहीं आ रहा है, हमें पीसीबी का समझ में नहीं आ रहा है, हमें कॉमर्स का समझ में नहीं आ रहा है कब कब चल रहा है। तो मैंने कहा बेटा सब्सक्राइब कर लो, तो कल आने वाली सारी चीजें, चाहे वो रिकॉर्डेड लेक्चर हो, चाहे लाइव लेक्चर हो, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे कोई भी चीज हो, वो कब पता चलेगी? जब चैनल सब्सक्राइब होगा, है ना। तो ये प्लीज कर लेना यार भाई साहब। और यार मेहनत करी जा रही है तो लाइक और शेयर तो बनता है, दबा के लाइक शेयर बनता है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक होनी नहीं चाहिए। Sir E notes and e books, E notes and e books ये सब अवेलेबल है। कहां पर सर जी? नीचे देखो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सब कुछ मिल जाएगा। बस लगे रहना है, बस जुड़े रहना है बढ़िया और शानदार तरीके से। और अगर कहीं पर दिक्कत आए तो एक बार बता देना, अपन देख लेंगे। Watch 100% free, 100% free quality content, high quality education के साथ आपको दिया जाता है बढ़िया और शानदार तरीके से। मैंने कहा ठीक है sir, done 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 done. और इंपॉर्टेंट दूसरी चीज, दूसरी चीज सर आप सभी जानते हैं आपके Magnet Brains के दो चैनल हैं, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम पे cbse और दिल्ली बोर्ड दोनों कवर करवाए जाते हैं। वही हिंदी मीडियम पे cbse दिल्ली बोर्ड के साथ Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, इनको भी कवर किया जाता है बढ़िया और शानदार तरीके से। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और सर जी स्पोकन इंग्लिश ये भी मिलता है, ये भी मिलता है सर, इसको भी नहीं छोड़ने वाले। और सर इसकी तो बात ही अलग है क्रैश कोर्स की, है ना। इस बार तो इलेवेंथ का भी है सर, मजा आ जाएगा एक तरफा तरीके से। क्या आ जाएगा? मजा आ जाएगा एक नंबर तरीके से। दूसरी बात, Magnet Brains के वेबसाइट पे जाके भी आप लेक्चर्स का लुत्फ उठा सकते हैं। एट फ्री फॉर्म में, प्लेलिस्ट के फॉर्म में सब जमे हैं, वाईटी पे भी जमे हैं। अगर यहां चल रहा है तो चलने दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बस थोड़ा डिस्ट्रैक्शन पे ध्यान रखना है सर। तो सर एस ब्लॉक हो गया समाप्त, अब मिलने वाले हैं पी ब्लॉक पे कल से। कल से आने वाला है P P P P P P block, ठीक है। कल कितने बजे सर? तो मैंने कहा भैया सेम टाइम सेम जगह ही होता है, इसी जगह इसी वक्त इधर ही मिलने वाला हूं कल, तो सेम टाइम सेम जगह कल मिलते हैं। तब तक, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।